नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel Urjaa the energy DivineLight में। आपने कभी-कभी देखा होगा कि किसी परिवार में या तो बेटों की शादियां नहीं होती, काफ़ी उम्र हो जाती है और शादी ही नहीं हो रही है, या फिर शादी हो जाती है तो वंश वेल आगे नहीं बढ़ती है, बेटा नहीं हो रहा है या बच्चे ही नहीं हो रहे हैं, या फिर परिवार में किसी की अकाल मृत्यु हो रही है, बेवजह एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। मतलब कि कुछ न कुछ परेशानी इस तरह की लगी रहती है कि वो ख़त्म ही नहीं होती और सारे उपाय आपके बेकार जाते हैं। आप सब तरह के उपाय करा लेते हैं लेकिन कोई भी फ़ायदा आपको नहीं मिल रहा है। लड़कों की शादी या तो होती ही नहीं है, नहीं तो खुद लड़के ही ये जिद पकड़ के बैठ जाते हैं कि हमें शादी नहीं करनी है, हम शादी करेंगे ही नहीं। तो ये सारे जो लक्षण हैं ये आपको बता रहे हैं कि आपके परिवार में पितृदोष लगा हुआ है। इनमें से कोई भी लक्षण अगर आपके परिवार में है, आपके खानदान में लड़कों की शादियां किन्हीं भी कारणों से नहीं हुई हैं या फिर शादी हो गई है लेकिन उनके बच्चे नहीं हैं या बेटे नहीं हैं, वंश आगे नहीं चल रहा है, तो इसको ये मान करके चलिए कि कहीं न कहीं आपके पितृ आपसे रुष्ट हैं और इस का प्रभाव अधिकतर परिवारों में या तो बड़े बेटे पर देखा गया है और या तो सबसे छोटे बेटे पर। मतलब कि या तो सबसे बड़े बेटे का परिवार आगे नहीं बढ़ रहा होगा और या तो सबसे छोटे बेटे का परिवार आगे नहीं बढ़ेगा। ये एक बहुत महत्वपूर्ण लक्षण है पितृदोष को पहचानने का। अब अगर आप इस बात को पहचान लें कि हाँ, पितृदोष आपके परिवार में, आपके खानदान में है, तो फिर इससे कैसे उबरा जाए, क्या उपाय किया जाए कि इस पितृदोष से आप मुक्ति पा लें, जिससे कि आपका परिवार आगे बढ़े, आपका खानदान आगे बढ़े, आपका वंश आगे बढ़े, आप समृद्धि करें। आपके घर में जो बेवजह के रोग लगे हुए हैं, बेवजह की जो दुर्घटनाएं हो रही हैं, उससे आप बच सकें। तो इसके लिए आपको एक बहुत अच्छा सा उपाय मैं बताने जा रही हूँ। इसको आप अपने पितरों का ध्यान करते हुए अच्छे मन से एक बार कर लीजिए और फिर आप इस सब परेशानी से मुक्ति पा जाएंगे। आपको करना क्या है कि अपने खानदान के सभी व्यक्तियों से, जो भी आपका जहाँ तक खून का रिश्ता है, उन सभी से एक एक रुपया हर व्यक्ति से आपको ले लेना है।
और अगर कोई व्यक्ति आपके परिवार का पैसा देने को, यानी कि एक रुपया भी आपको देने को तैयार नहीं है, वह कहता है कि हमें इस सब में कोई विश्वास नहीं है, हमें इन सब बातों को नहीं मानते हैं और हमें इससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ रहा है, तो हम एक रुपया भी नहीं देंगे। तो आपको क्या करना है कि आपको उस एक रुपये का दस गुना, यानी कि दस रुपये अपने पास से उस व्यक्ति के नाम से मिला देने हैं उस पैसे में, और उन सारे पैसों को कलेक्ट करके आप धर्म मंदिर में जा कर के दान करके आ जाएंगे। जब आप ये करके आ जाएंगे, आप देखेंगे कि स्वतः ही पितृदोष से जो परेशानी आपको हो रही थी वो बिल्कुल भी नहीं होंगी, वो सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। पितृदोष का बहुत ही अच्छा और सरल उपाय है, इसे आप अवश्य कर लें अगर आपके घर में आपको पितृदोष से संबंधित लक्षण दिख रहे हैं तो। धर्म मंदिर जाने का भी एक तरीका है कि आप जब अपने घर के द्वार से निकल रहे हो तो अपने बाईं तरफ, या तो आपके घर के आसपास ही मंदिर होगा जो कि आपको सामने ही दिख रहा होगा, या अपनी नज़रें आप घुमाएंगे तो वहाँ दिखेगा। मोस्टली ऐसा ही होता है कि मंदिर घर के आसपास होता है, और अगर ऐसा नहीं है तो आप अपने दरवाजे से निकलेंगे तो बाईं तरफ की तरफ चलते चले जाएं और वहाँ पर जो भी धर्म मंदिर आपको मिलता है वहाँ पर जाकर के इस पूरे धन को दान कर दें जो आपने पूरे परिवार खानदान से एकत्रित किया था। पितृदोष का नामो निशान आपके परिवार में नहीं रहेगा। और आप किस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं, आपको हमारा चैनल कैसा लग रहा है बताइएगा अवश्य कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख करके। और अगर चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।